हेलो दोस्तों, आज हम ब्रेड से बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटा नाश्ता बनाएँगे। ये नाश्ता सभी को पसंद आने वाला है तो फ्रेंड्स देर न करते हुए चलिए बनाना शुरू करते हैं। अगर आप लोग को मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिएगा। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें तीन ब्रेड लेना है और ब्रेड को छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं, ऐसे ही तोड़ लेने हैं। अगर आप यहाँ पे ब्राउन ब्रेड का भी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। हम यहाँ पे वाइट ब्रेड का इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पे हमने ब्रेड को तोड़ लिया है। अब हमें मिक्सी का जार लेना है और उसमें ब्रेड को डालकर बगैर पानी डाले इसको हमें पीस लेना है। इसके जो क्रम्स होते हैं वैसे हमें बारीक सा पीस लेना है, लेकिन ज़्यादा बारीक भी ये नहीं है, थोड़े से इसके मतलब जो दाने हैं वो थोड़े से मोटे मोटे हैं। अब इसमें हम डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। उसके बाद हमें इसमें डाल देने हैं थोड़ी सी बीन्स। बीन्स को हमने छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। आप चाहे तो यहाँ पे शिमला मिर्च भी इस्तेमाल कर सकते हैं या और जो कोई भी सब्ज़ी आप इसमें डालना चाहते हैं वो सब्ज़ी भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्च। तो हरी मिर्च को भी हमें बारीक बारीक काट लेने हैं। स्पाइसेस के लिए हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम हल्दी पाउडर आधी चम्मच ऐड कर रहे हैं। आधी चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा हम मिर्ची पाउडर ऐड कर रहे हैं और एक चम्मच हम यहाँ पे चाट मसाला पाउडर ऐड कर देंगे। स्वाद के अनुसार हम यहाँ पे नमक ऐड करेंगे। आप लोग अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद हमें इसको अच्छे से बाउंडिंग देने के लिए एक से डेढ़ चम्मच हम इसमें चावल के आटे का इस्तेमाल करेंगे। आप इस नाश्ते को गेहूँ के आटे में भी बना सकते हैं, लेकिन गेहूँ के आटे में ये नाश्ता जो है वो क्रिस्पी और कुरकुरा नहीं बनेगा। तो हम यहाँ पे चावल के आटे का ही इस्तेमाल करेंगे। तो चावल के आटे को डाल के इसको अच्छे से बगैर पानी डाले मसल मसल के अच्छे से मैश कर लेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद हाथों में पानी लेके थोड़े से छींटा देकर इसको हमें गूँथ लेना है। जैसे हम रोटी चपाती के लिए आटे का डो लगाते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसको गूँथ लेना है। लेकिन इसका डो जो है वो थोड़े से हार्ड ही रखना है, बिल्कुल सॉफ्ट और मुलायम नहीं रखना है। तो इसको अच्छे से हम मसल मसल के मिला ले रहे हैं, गूँथ ले रहे हैं, जैसे हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा डो जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से बन चुका है, अच्छे से हमने गूँथ लिया है। इसको हम जितना बढ़िया से गूँथेंगे उतना बढ़िया हमारा नाश्ता बनकर तैयार होगा। अब हमें चकला ले लेना है, उस पर इसको थोड़े से रोल करके और चिपटा कर लेना है। थोड़े से इसको सेट कर लेना है किनारे से, ताकि हमारा नाश्ता जो है वो बहुत ही बढ़िया सा बन के तैयार हो।
तो यहाँ पे हमारा नाश्ता अच्छे से बन चुका है। अब हम इसको काट लेंगे। तो इसको थोड़े से हमें पतले पतले स्लाइसेस निकालने हैं। तो थोड़े से हमें आराम से इसको काटने हैं क्योंकि हमने इसमें सब्जियों को भी ऐड किया है। और यहाँ पे देखिए, जो थोड़े से चक्कू से इधर उधर हुआ है, उसको हमें थोड़े से हाथों पे ऐसे रख के सेट कर लेंगे ताकि हमारा नाश्ता जो है वो देखने में सुंदर दिखे। तो इसी तरीके से हमें सभी नाश्ते को बना लेना है। देखिए यहाँ पे हमने अच्छे से सेट कर लिया इसको। अब हम गैस चूल्हे पे कढ़ाई में तेल रखेंगे, तेल अच्छा सा गर्म हो जाए, उसके बाद से एक एक करके इस नाश्ते को हमें कढ़ाई में डालते जाना है। एक बार में जितना नाश्ता हमारा आएगा उतना ही हम डाल के इसको बनाएंगे और एक तरफ होने के बाद इसको हमें दूसरी तरफ पलट लेना है। तो यहाँ पे हम थोड़े से ध्यान से पलट रहे हैं और इसको हमें पकाना है लो फ्लेम पे ताकि अंदर तक ये नाश्ता जो हमारा बन के तैयार हो। और इसको चारों तरफ से उलट पुलट के पकाना है। ये नहीं कि हम दूसरे तरफ दो, दो तरफ से ही इसको पकाएं, नहीं, इसको हमें चारों तरफ से उलटते पुलटते हुए अच्छे से पकाना है ताकि अच्छे से अंदर तक हमारा नाश्ता जो है वो बन के तैयार हो। दो तरफ से तो हो चुके हैं, लेकिन अब इसको थोड़े से तीसरे साइड भी इसको पलट के और पका लेंगे। तीसरे चौथे साइड भी इसको पलट के अच्छे से पका लेना है ताकि बढ़िया से हमारा नाश्ता जो है वो चारों तरफ से बन जाए। तो यहाँ पे देखिए चारों तरफ से हमारा नाश्ता जो है बहुत ही बढ़िया से सीख चुका है, बहुत ही बढ़िया से बन चुका है। अब हमें इसको निकाल लेना है और निकाल के प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो आप इस नाश्ते को टोमेटो केचप के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बच्चों को भी काफ़ी पसंद आता है। तो आप लोग भी बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। Take care.